Hello friends, welcome to our channel learn stock charts to earn. दोस्तों, मूविंग एवरेज एक ऐसा technical इंडिकेटर है, उसके जरिए हम ट्रेंड का आइडेंटिफिकेशन कर सकते हैं। दोस्तों, बहुत सारे मूविंग एवरेजेस रहते हैं। मूविंग एवरेज के बारे में भी हम जब भी स्टडी करना शुरू करेंगे तो उसमें भी simple moving average रहता है, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस रहते हैं, उसका जो कैलकुलेशन रहते हैं उसके तरीके अलग रहते हैं। अभी यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो जब भी हम ट्रेडिंग करते हैं या तो swing trading करते हैं तो हम, और मान लीजिए हमें शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेडिंग करना हो तो वहाँ पे भी हम कुछ मूविंग एवरेजेस का सहारा लेकर ट्रेडिंग कर सकते हैं। उसमें भी कॉम्बिनेशन ऑफ मूविंग एवरेज हम करके उसमें भी ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो ज़्यादातर यूज़ होने वाला ऐसा एक मूविंग एवरेज है और जो ज़्यादातर लोग उसे इस्तेमाल भी करते हैं। तो वो मूविंग एवरेज कौन सा है, उसके साथ किस तरह से हमें ट्रेड करना चाहिए, उसका इस्तेमाल किस तरह से हमें चार्ट पे करना चाहिए, stock सिलेक्शन करते समय हमें किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, ये पूरी इन्फॉर्मेशन हम ये वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, जो भी मूविंग एवरेज हम ये वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं वो है simple moving average 50 का। अभी बहुत सारे लोग simple moving average 50 का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं वही मूविंग एवरेजेस का इस्तेमाल हम अलग-अलग चीज़ों को मिलाकर करने की कोशिश करेंगे। यानी कि हम पर्टिकुलर stock ऐसा ले लेंगे कि जो लाइव बेसिस पे हमें आज के दिन में 50 SMA को breakout देता हुआ दिख रहा है, तो वो भी हम देखेंगे। इससे आपको पता चल जाएगा कि लाइव बेसिस पे भी हम stock सिलेक्शन किस तरह से कर सकते हैं। उसी के साथ हम अलग-अलग टाइम फ्रेम का भी इस्तेमाल करेंगे और देखेंगे कि ट्रेंड किस तरह से stock में दिख रहा है। उसके बाद कोई पैटर्न यानी कि जो चार्ट पैटर्न्स रहते हैं, तो कौन सा चार्ट पैटर्न यहाँ पे बन रहा है क्या, वो भी हम देखने की कोशिश करेंगे। स्विंग के अकॉर्डिंग stock किस तरह से दिख रहा है, 50 moving average के हिसाब से किस तरह से दिख रहा है और यहाँ पे हमें किस तरह से बाइंग के मौके नजर आ रहे हैं, ये पूरी इन्फॉर्मेशन हमें रिस्पेक्टिव वीडियो में डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, वीडियो कंटिन्यू करने से पहले कहना चाहूंगा कि अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसी तरह के वीडियोस टाइमली बेसिस पे मिलने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए। दोस्तों, अगर आपको पोजिशनल ट्रेडिंग में इंटरेस्ट है तो आप हमारे चैनल की मेंबरशिप भी ज्वाइन कर सकते हैं। सब्सक्राइब बटन के बाजू में एक ज्वाइन बटन है, उस पर क्लिक कीजिएगा, एक शॉर्ट वीडियो ओपन हो जाएगा, वहां से आपको रिस्पेक्टिव इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। दोस्तों, जो भी stock हम हमारे चैनल के मेंबर्स के साथ शेयर करते रहते हैं उसका भी रिव्यू हम हमारे चैनल के कम्युनिटी पोस्ट थ्रू हर रात नौ बजे शेयर करते रहते हैं, तो वहां से भी आप वो देख सकते हैं कि किस तरह से हमने stocks प्रोवाइड किए थे और आगे जाकर बाद में उसमें किस तरह से मूवमेंट भी आई है। तो दोस्तों, यहाँ पे stock सिलेक्शन के लिए जो भी डेस्कटॉप ट्रेडिंग टर्मिनल का हमने इस्तेमाल किया है वो है एडलविस का टी एक्स थ्री का डेस्कटॉप ट्रेडिंग टर्मिनल। दोस्तों, अगर आपको एडलविस में demat and trading account open करना है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ, वहां से आप इसमें अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो आज के दिन के लिए हमने जो भी stock का सिलेक्शन किया है उसका नाम है इंडिगो। तो इंडिगो का मंथली कैंडलस्टिक चार्ट हमने यहाँ पे ओपन किया है। अभी मंथली चार्ट के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि पहले stock ये रेंज में ट्रेड कर रहा था। अभी मैंने ये इस तरह से कुछ लेवल्स को आइडेंटिफाई करके ये रेंज मार्कआउट की है।
यहाँ पे, राइट। अगर आप देखेंगे तो ये रेंज में ये मंथली चार्ट है तो डेफिनेटली लॉन्ग टर्म के हिसाब से stock इस तरह से ये रेंज में साइडवे रेंज में ट्रेड कर रहा था। यहाँ पे थोड़ा ऊपर गया था लेकिन फिर से नीचे आया था, तो इसे हम व्हिपसॉ मूव भी कंसिडर कर सकते हैं। और फाइनली अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ से stock ने breakout दिया और अभी सस्टेनेबल अपसाइड मूवमेंट दिखा रहा है। तो इस तरह से लॉन्गर टर्म का सिनेरियो यहाँ पे दिख रहा है। लेकिन अभी जिस तरह से stock ट्रेड कर रहा है, अगर हम ये लेवल से कंसिडर करेंगे इस तरह से, तो आपको दिखेगा कि stock ये लेवल से higher top higher bottom pattern बनाते बनाते ट्रेड कर रहा है और stock का जो लॉन्ग टर्म का ट्रेंड है अभी तो हमें अप ट्रेंड दिख रहा है। तो ये पहली बात हो गई कि stock अप ट्रेंड में ट्रेड कर रहा है according to monthly candlestick chart. अभी मैं इंडिगो का वीकली कैंडलस्टिक चार्ट ओपन करता हूँ और वीकली चार्ट के हिसाब से हम देखने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे मैं moving average को ड्रॉ कर लेता हूँ। तो ये simple moving average यहाँ पे हम ड्रॉ करेंगे 50 का। यहाँ पे मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ ब्लैक और इसे हम अप्लाई करेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं simple moving average 50 यहाँ पे ड्रॉ हो गया, राइट। ये ब्लैक जो लाइन हमें दिख रही है वो है simple moving average 50 का। अभी वीकली चार्ट के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो आपको दिखेगा कि वीकली चार्ट पे यहाँ से ट्रेंड देखेंगे तो अप ट्रेंड में ट्रेड कर रहा है, यानी कि ट्रेंड फॉलोइंग स्ट्रेटेजी के हिसाब से यहाँ पे हमें बाय करना चाहिए। स्विंग के हिसाब से देखेंगे तो इस तरह से ट्रेंड लाइन पे स्विंग लो बनाते बनाते ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे 50 SMA पे स्विंग लो बना दिया था, यहाँ पे 50 SMA को ब्रेकडाउन दिया तो फिर से ट्रेंड लाइन पे स्विंग लो बना दिया था और अभी वो स्विंग हाई बनाने के लिए ऊपर जा रहा है, राइट। तो इस तरह से स्विंग के हिसाब से प्राइस एक्शन दिख रहे हैं और ट्रेंड के हिसाब से। अभी यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो ये जो 50 SMA है इसको ये लास्ट वीक ने breakout दिया था और करंट वीक के कैंडल ने इसका हाई ब्रेक करके हमें कंफर्मेशन दिया है। तो हमने क्या किया कि ट्रेंड को देखा, स्विंग को देखा, उसी के साथ हमने 50 SMA को देखा और हमने ये देखने की कोशिश की कि लास्ट कैंडल ने 50 SMA को breakout भी दिया था इंडिगो के वीकली चार्ट पे और ये करंट वीक की कैंडल जिस तरह से अभी ट्रेड कर रही है उसने हमें कंफर्मेशन भी दिया है उसका हाई, यानी कि breakout वाली जो कैंडल थी 50 SMA की, तो उसको उसका जो हाई था उसके ऊपर ट्रेड करके हमें कंफर्मेशन भी दिया है। तो इसको हमने इस तरह से मिलाकर हमने यहाँ पे देख लिया किस तरह से ये कॉम्बिनेशन बेसिस पे ट्रेड कर रहा है। अभी मैं फाइनली क्या कर लेता हूँ, इंडिगो का हम डेली कैंडलस्टिक चार्ट ओपन कर लेते हैं और डेली चार्ट के हिसाब से हम देखने की कोशिश करते हैं। अभी डेली चार्ट के हिसाब से हम देखेंगे तो डेली चार्ट के हिसाब से भी पहली तो बात अगर हम देखेंगे तो ट्रेंड तो अप ट्रेंड ही दिख रहा है, राइट, अप ट्रेंड में ही stock ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे भी अगर हम देखें तो फ्लैग का पैटर्न हमने देखा था तो आपको यहाँ पे भी डेली बेसिस पे इस तरह से दिखेगा, राइट। तो ये फ्लैग पैटर्न breakout था। अभी हम यहाँ पे क्या कर लेते हैं, जो फ्लैग का जो दायरा था वहां पे इस तरह से दो ट्रेंड लाइन मार्कआउट कर लेते हैं। तो ये फ्लैग था, राइट, ये इसका पोल था नीचे वाला, तो ये फ्लैग में इस तरह से साइड वे में ट्रेड कर रहा था। यहाँ पे breakout दिया, नीचे आ गया और नीचे आने के बाद ये भी ट्रेंड लाइन को अगर हम मिलाएंगे और फ्लैग की जो लोअर ट्रेंड लाइन यानी कि ये जो नीचे वाली जो ट्रेंड लाइन है इसको अगर हम देखेंगे तो लगभग यहाँ पे सपोर्ट लेने के बाद उसमें रिकवरी आई थी। और अभी अगर हम देखेंगे तो ये फ्लैग का जो अपर वाली जो ट्रेंड लाइन हमने मार्कआउट की हॉरिजॉन्टल लाइन, तो वहां पे वो सपोर्ट लेकर अपर साइड में जा रहा है। तो ये एक हमें इंडिकेट कर रहा है कि जो फ्लैग के जो दायरे थे, ये ऊपर वाली रेजिस्टेंस लाइन और नीचे वाली हॉरिजॉन्टल ट्रेंड लाइन जो भी हमने मार्कआउट की है वो अभी stock के लिए एज सपोर्ट वर्कआउट कर रही है। और उसी के साथ जो हमारा मेन इंडिकेटर के हिसाब से हमें देखना था moving average, तो यहाँ पे डेली चार्ट पे भी आप देख सकते हैं simple moving average 50। तो आज की कैंडल अगर हम देखेंगे तो जैसे कि मैंने कहा कि अभी ये वीडियो हम लाइव मार्केट में बना रहे हैं, तो मैंने जैसे कि आपको वीडियो की शुरुआत में कहा था कि हम लाइव बेसिस पे ऐसा stock देखने की कोशिश करेंगे जो कि 50 SMA को breakout दे रहा है। तो आप देख सकते हैं ये 50 SMA है और ये आज की कैंडल अगर हम देखेंगे तो 50 SMA को breakout देती हुई हमें दिख रही है, राइट। तो डेफिनेटली जैसे कि कभी भी कोई भी चार्ट पे breakout बनता है वो मे बी डार्बस बॉक्स का breakout रहेगा, moving average का breakout रहेगा, चार्ट पैटर्न का breakout रहेगा। जब भी हम breakout कहते हैं तो वो क्लोजिंग बेसिस पे ही होना चाहिए और उसके साथ वॉल्यूम भी रहेगा तो और भी कंफर्मेशन हमें मिल जाता है। तो अभी आपको क्या करना है कि ये वीडियो मैं लाइव मार्केट में बना रहा हूँ तो breakout कभी भी क्लोजिंग बेसिस पे देखना चाहिए। तो मार्केट क्लोज होने के बाद आपको इंडिगो का डेली कैंडलस्टिक चार्ट ओपन करना है और देखना है कि ये 50 SMA को क्लोजिंग बेसिस पे breakout देता है क्या। अगर ये 50 SMA को क्लोजिंग बेसिस पे breakout देगा तो डेफिनेटली हमें यहाँ पे एक बाइंग का मौका नजर आ रहा है, क्योंकि इसका बेसिक ट्रेंड अप ट्रेंड है। अभी 50 SMA के हिसाब से देखेंगे तो ये ट्रेंड फॉलोइंग इंडिकेटर यानी कि अप ट्रेंड में stock रहेगा, 50 SMA सपोर्ट लेगा तो हमारे लिए बाइंग के मौके रहते हैं। लेकिन यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे मैं थोड़ा इस तरह से आपको बताने की कोशिश करता हूँ। तो अभी ये रीजन में stock अगर हम देखेंगे तो साइडवे रीजन में ही ट्रेड कर रहा है, लेकिन फिर भी हम 50 SMA को क्यों देख रहे हैं, क्योंकि उसका long term trend up trend है, वीकली चार्ट पे भी प्राइस एक्शन दिख रही है, प्रीवियस चार्ट पे जो फ्लैग पैटर्न बना था वहां पे भी stock ने सपोर्ट लिया है, ट्रेंड लाइन के हिसाब से, स्विंग के हिसाब से प्राइस एक्शन दिख रही है। तो इस तरह की सिचुएशन में मान लीजिए 50 SMA को breakout देता है तो डेफिनेटली breakout देने के बाद हमारे लिए एक शॉर्ट टर्म का ट्रेड यहाँ पे बन जाता है। और शॉर्ट टर्म में डेफिनेटली हम क्या करेंगे, पार्शियल प्रॉफिट बुक करेंगे और फिर आगे जाकर हम मिड टू लॉन्ग टर्म के लिए रिमेनिंग क्वांटिटीज को ट्रेलिंग बेसिस पे होल्ड करेंगे, जब भी ये ऊपर वाले कुछ रेजिस्टेंसेस को ब्रेक करके और मंथली चार्ट के हिसाब से भी हमें मोमेंटम दिखाने लगता है। तो इससे क्या हो जाएगा कि शॉर्ट टर्म में भी हम प्रॉफिट बुक करके शॉर्ट टर्म के प्रॉफिट बुकिंग का फायदा ले सकते हैं और उसी के साथ लॉन्ग टर्म में हम उसे होल्ड करके ट्रेलिंग बेसिस पे जो कंपाउंडिंग जो इफेक्ट रहता है तो उसका भी बेनिफिट ले सकते हैं। तो कुछ stock इस तरह से मल्टी बैगर भी होने की संभावना रहती है। तो हमें खाली इतना ही देखना है कि ये 50 SMA का breakout डेली चार्ट पे क्लोजिंग बेसिस पे बनता है क्या। अगर breakout क्लोजिंग बेसिस पे बनेगा तो कैंडल क्या है कि ऊपर हम पोजीशन बना सकते हैं। अगर ये 50 SMA के नीचे फिर से क्लोज आउट देता है तो वो हमारा स्टॉप लॉस रहेगा, या तो इस स्विंग लो के नीचे भी आप लगा सकते हैं, आप होल्डिंग के ड्यूरेशन के हिसाब से भी स्टॉप लॉस शिफ्ट कर सकते हैं, या तो आपकी ट्रेडिंग जो स्ट्रेटेजी है उसके हिसाब से भी आप स्टॉप लॉस का दायरा शिफ्ट कर सकते हैं। लेकिन मान लीजिए इसका जो रिसेंट रेजिस्टेंस है जब भी आएगा तो वहां पे हमें पार्शियल प्रॉफिट बुक करना है और रिमेनिंग क्वांटिटीज को हम फिर ये जो एरिया ऑफ रेजिस्टेंस है दोनों को मिलाकर इसके ऊपर अगर ये ट्रेड करने लगेगा तो डेफिनेटली ये stock फिर मिड टू लॉन्ग टर्म के लिए भी अच्छा खासा परफॉर्म कर सकता है। तो इस तरह से रिस्पेक्टिव stock में मुझे प्राइस एक्शन नजर आ रही है। तो दोस्तों मेरी जो भी स्टडी रिस्पेक्टिव stock के ऊपर की मैंने आपके साथ शेयर की है। अभी मेरा ही वीडियो आप एज ए हेल्प इस्तेमाल कीजिएगा और आपकी जो भी ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी है उसके साथ मर्ज करके आप आपका फर्दर डिसीजन ले सकते हैं।
तो दोस्तों, मुझे लगता है रिस्पेक्टिव वीडियो में हमने जो भी डिस्कस किया इससे आपको जरूर फायदा हुआ होगा। दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो से फायदा होता है तो मेक श्योर आप हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए और इसी तरह के वीडियोस टाइमली बेसिस पे मिलने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रेगुलर अपडेट्स के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए। दोस्तों, अभी हमने live chart एनालिसिस किया है तो Disclaimer बताना जरूरी है। तो दोस्तों एज ए Disclaimer इस चैनल पे हम जो भी डिस्कस करते रहते हैं वो पूरी तरह से एजुकेशनल पर्पज है, तो आप इसे एजुकेशनल पर्पज ही ले लीजिएगा, इसको देखकर आप प्लीज ट्रेड मत कीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू।